आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस जोन में icici bank ने अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया था और दोस्तों उसके बाद इस शेयर में कंटिन्यूस गिरावट ही चल रही है। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि इस शेयर में और कितनी गिरावट आ सकती है, इस शेयर को क्या अभी हमें बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। This video is only for educational purpose. Read the disclaimer carefully. आइए अब हम सबसे पहले इस शेयर के इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन को देख लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर ये वाला जो लाइन देख सकते हो, ये लाइन इस शेयर के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रही है, क्योंकि इसी लाइन पे इस शेयर ने मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। और जब भी इस शेयर में तेज़ी आती है तो फिर ये शेयर इस लाइन पे रेजिस्टेंस फेस करता है और फिर वापस इस शेयर में गिरावट आ जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हो चार बार ऐसा ही हुआ है। और अगर हम इस शेयर में रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो यहाँ पर 593 का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि पहले इस शेयर ने इस लेवल पर सपोर्ट लिया था, पर अभी ये शेयर इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि इस शेयर में तेज़ी तभी आएगी जब ये शेयर 593 रुपीज़ का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है। आइए अब हम इस शेयर के इम्पोर्टेंट सपोर्ट ट्रेंड लाइन को देख लेते हैं। अगर हम इस शेयर में सपोर्ट की बात करें तो दोस्तों आप ये वाला जो लाइन देख सकते हो, ये लाइन इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि आप यहाँ पर देखो पहले भी इस शेयर ने इसी लाइन पर मल्टी टाइम सपोर्ट लिया है। और यहाँ पर आप देखोगे इस शेयर में इधर से लेके इधर तक कंटिन्यूस गिरावट ही चल रही थी, पर इस जोन में हमें दिख रहा है कि इस शेयर में कोई गिरावट नहीं आई, ये शेयर इस जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। इसलिए फाइव सिक्सटी रुपीज़ का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर ये शेयर ये लेवल तोड़ के एक डाउन साइड मूवमेंट दिखाता है तो इस शेयर में बहुत बड़ी गिरावट भी आ सकती है। आइए अब हम देख लेते हैं कि क्या इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हो कि ये इस शेयर के लिए, ये लाइन इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है, पर ये जो नीचे वाली लाइन है ये लाइन इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम कर रही है। तो यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर बात आती है बाइंग और सेलिंग की तो यहाँ पर एक सिंपल लॉजिक है, अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस तोड़ता है तो हम इस शेयर में बाइंग करेंगे, और अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है तो हम इस शेयर में कोई भी बाइंग नहीं करेंगे। तो अगर आपको इस शेयर में एंट्री लेनी है तो तभी लो जब ये शेयर फाइव नाइन्टी थ्री रुपीज़ का लेवल ब्रेक करता है, क्योंकि उसके बाद इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। और अगर आपको इस शेयर में स्टॉप लॉस लगाना है तो आपका स्टॉप लॉस बहुत ही कम रहेगा और वो रहेगा फाइव फिफ्टी फाइव रुपीज़ का। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।